कहानी शुरूँ होती है एक पपेट थियेटर से, जहां बैस्टर नाम का एक पपेट मास्टर लोगों को अपना पपेट सो दिखा रहा होता है, वो इस काम में बहुत ही महिर था, वो एक मैजिकल डिस्क की मदद से उन पपेट्स में जान डाल देता था, जिसकी वजह से अपनी मर्जी के हिसाब से कंट्रोल कर सके, उसके पास तीन पपेट्स थे, जिनके नाम थे ग्रमपी, ब्रेनली और डिमपिट, वो सारे पपेट्स बैस्टर को उस डिस्क से छेलचार करने से मना करते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि उस डिस्क में चेंज़िज करने से क्या होगा, पर बैस्टर उनकी एक नहीं सुनता है, और वो उस डिस्क में कुछ चेंज़िज करके उसे ओन कर देता है, उस डिस्क के ओन होते ही वहाँ लाइट्निंग होने लगती है, और देखते ही देखते बैस्टर का हाथ अचानक से बड़ा हो जाता है, जो देखने मे के एक लड़के को देखते हैं जो अपने डॉग जेरी के साथ अपनी सैकल से स्टंट करता हूँ अपने घर पहुंचता है वहाँ उसकी दोस्त मोनिका मिलती है हर्वी उससे कहता है कि आज उसने एक नई गेम खरी दी है जिसका नाम पपेट मास्टर है और वो अपने घर के अ लगता है तभी कुछ दिर बाद उसके डैड उसके कमरे में आते हैं वो जल्दी से अपना गेम को छुपा कर पढ़ने का नाटक करने लगता है उसके डैड उससे कहते हैं कि वो काम पे जा रहे हैं और उसे सारा दिन गेम खेलने से मना करके वहाँ से चले जाते हैं उनके व वो उस game के hall of fame में सामिल हो जाएगा, वो बहुत खोस हो जाता है, तभी उसे आवाज आती है कि उसके dad घर आ चुके हैं, वो तुरंद game को एक board से छुपा कर सोने का नाटक करने लगता है, उसके dad देखते हैं कि वो अभी तक सो रहा है, वो उसे देखने जाते हैं, पर हार्वी के जूतों पे पैर पढ़ने की वज़ा से वो वहीं गिर जाते हैं, और इसी के चलते हार्वी का computer भी दिखने लगता है, वो जल्दी से उसे छुपाने की कोसिस करने लगता है, पर उसके dad देख लेते हैं, और उससे गुस्से में कहते हैं, कि वो फिर से सारा दिन गेम खेलता रहा, हार्वी जल्दी से अपना नाम टाइप करने लगता है, पर उसके dad उसके हाथ से joystick छीन लेते हैं, और छीना जप्टी में हार्वी का computer तूट जाता है, हार्वी अपने dad से गुस्सा होकर चला जाता है, वो कहता है कि वो कभी उससे प्यार नहीं करते, हार्वी अपने school के लिए निकल जाता है, वो घड़ी में देखता है कि वो बहुत लेट हो चुका है, वो अपने speed बढ़ा देता है, इधर मोनिका अपने teacher को हार्वी का वेट करने को कह रही होती है, पर वो सब बिना हार्वी को लिए ही trip पे चले जाते हैं, हार्वी वहां देखता है कि उनके सहर का मेर वहां के museum तुड़वा रहा है, ये वही museum था, जिसे उसके dad बचानी की कोसिस कर रहे थे, वहां दो वरकर अपने JCB से उस museum को तोड़ने के लिए बढ़ते हैं, पर जेरी उन्हें रोकने लगता है, हार्वी भी उन्हें रोकने के लिए वहां आ जाता है, वो एक पत्थर उठा कर उनकी तरफ फेकता है, जो उस JCB के engine में चली जाती है, जिसकी वज़े से वो खराब हो जाता है, और वो JCB आट अफ कंट्रूल हो जाता है, वहीं कुछ दूर पे मोनीका भी छुपकर ये देख रही थी, वो भी हार्वी के चलते अपने ट्रिप पे नहीं गई थी, हार्वी के डैड वहाँ के मेर को कॉल करके उस म्यूजियम को तोड़ने से मना कर रहे थे, क्योंकि वो उनकी सहर की एक बहुत पुरानी धरोहर है, जिसे उन्हें अच्छे से समाल कर रखना चाहिए, पर मेर उसे बताता है कि अब तक तो वो म्यूजियम तूड़ भी चुका होगा, वो जल्दी से म्यूजियम की तरफ भगता है, इधर जेसी बी के आगे का हैमर गिरने की वज़ह से म्यूजियम के आगे बहुत बड़ा सा गड़ा होने लगता है, जिसमें हार्वी और जेरी गिर जाते हैं, उसे बचाने के लिए मौनिका आती है और वो भी उसके अंदर गिर जाती है, हार्वी को वहां अंदर एक कमरा दिखाई देता है, जहां बहुत से डरावने दिखने वाले पपेट्स रखे हुए थे, हार्वी को वहां मौनिका भी मिलती है, तभी हार्वी को वहां दिवार पे एक डिस्क दिखाई देता है, जो उसे उसके जॉयस्टिक की तरह ही लगता है, वो उसे वहां से निकाल लेता है, और उसे ओन कर देता है, वहां फिर से वही लाइटनिंग होती है, और वहाँ के नीचे से एक घूमती हुई सीड़ी निकलती है जो ऊपर की तरब जाती है वो तीनों उसके सारे ऊपर आ जाते हैं हर्वी के डैड भी भागते-भागते म्यूजियूं तक पहुँच चुके थे वो देखते हैं कि म्यूजियूं तो अभी भी सही सलामत है हर्वी पूछता है कि क्या वो उनका नया मास्टर है हार्वी कहता है कि वो किसी का मास्टर नहीं है तब ब्रेनी हार्वी को समझाता है कि उसके हाथ में जो डिस्क है उसी की मदद से पपेट मास्टर सारे पपेट्स को कंट्रोल करता है हर्वी उसे गौर से देखने लगता है और कहता है कि क्या वो भी इने कंट्रोल कर शकता है ब्रेन्यूस से कहता है कि तुमें ये साबित करना होगा कि तुम इस डिस्क की पावर को समाल सकते हो उसके बाद तुम एक पपेट मास्टर बन जाओगे और फिर तुम सारे पपेट को वापस से जिंदा करके इस थेटर को पहले की तरह एक खुबसूरत बना सकते हो मोनिका उनसे कहती है कि ये कोई थेटर नहीं बलकि म्यूजियम है जो कि कुछ दिनों में ही तोड़ दी जाएगी वो तीनों वहाँ से जाने लगते हैं तब वो तीनों पपेट उन्हें अपने पुराने मास्टर बैस्टर की कहाने एक प्ले के जरिये बताते हैं कि कैसे उनके मास्टर ने पावर के नसे में अंधे होकर अपने हाट को इस डिसक में डाल दिया पर उसके बाद उसे इस डिस्क के पावर ने हमीशा के लिए कैद कर लिया डिंपिट हर्वी से कहता है कि वो चाहते हैं कि वो उनका नया मास्टर बने और उनके ग्रेटिस्ट मास्टर के हॉल अफ फेम में सामिल हो जाएं ये सुनके हर्वी को उसके गेम की याद आती है और वो उनकी मदद करने को तयार हो जाता है वो हर्वी को ये डिस्क वहाँ उपर सेंटर में रख देने को कहते हैं जिससे उनके बाकी के पपिट्स जिंदा हो जाएंगे हर्वी डिस्क के पीछे एक बटन के बारे में पूचता है ब्रेनी उससे वो बटन को हाथ लगाने से मना करता है क्योंकि इसी के वज़े से उसके पुराने माश्टर ने सब कुछ बरवाद कर दिया था हर्वी उस डिस्क को फिर से घुमाता है और इस बार उसकी वज़े से एक ड्रैगन पुपिट वहाँ गिरता है जो अपने मुह से आग भी निकाल सकता था और हर्वी उस डिस्क की मदद से उसे कंट्रूल कर सकता था ब्रेनी हर्वी को वो डिस्क को उसके सही जगा पे रख देने को कहता है जो बिलकुल उनके उपर था तब ही वहाँ हर्वी के डैड अंदर आ जाते हैं सारे पपेट्स अपने आपको छुपाने लगते हैं वो ड्रैगन भी वहाँ बेजान पपेट की तरह ही लेट जाता है हर्वी के डैड उसे वहाँ देख कर उस पे बहुत गुस्सा करते हैं वो कहते हैं कि उसने उनके पूरे म्यूजियम को परवाद कर दिया हर्वी अपने डैड को समझाने की कोसिस करने लगता है और उन्हें वो मैजिक डिस्क भी दिखाता है और उन्हें सब कुछ बताता है उस मैजिकल डिस्क के बारे में और उन्हें सब कुछ बताता है उन पपेट्स के बारे में पर उसके डैड उसकी कोई भी बातों का भरोसा नहीं करते हैं उन्हें लगता है कि हर्वी हमेशा की तरह बस बाते बना रहा है हर्वी उश ड्राइगन को उठा कर उन्हें दिखाने की कोसिस करता है पर वो ड्राइगन बिना कोई हरकत किये वैसे ही पड़ा रहता है हर्वी इस बात से बहुत गुसा हो जाता है वो कहता है कि कभी भी उसके डैड उस पे भरोसा नहीं करते क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने म्यूजियम से प्यार है उसके डैड भी सोचने लगते हैं कि वो हर्वी पे कुछ जादा ही गुस्सा कर गए और वो उस डिस्क को उसे वापस देने लगते हैं तभी पीछे से ग्रंपी उन्हें मार कर गिरा देता है और वो बाकिस अभी पपेट्स डिस्क को गिरने से बचाते हैं ब्रेनी वो डिस्क हर्वी को दे देता है और जल्दी से उसे उपर वहां लगा देने को कहता है हर्वी उस ड्रैगन पे बैट जाता है और उपर की तरफ जाने लगता है उसके डैड उसके पीछे भागते हैं और वो उस ड्रैगन की पूछ में लटक जाते हैं किसी तरह हर्वी उपर तक पहुँच पाता है उसके डैड अभी भी वहीं हवा में लटके हुए थे वो हर्वी को मना कर रहे होते हैं पर हर्वी उस डिस्क को वहां सेंटर में लगा दीता है, जिसके बाद वो पूरा म्यूजियम उपर आस्मान की तरफ जाने लगता है, ब्रेनी उसे कहता है कि ये डिस्क को स्टॉम क्लाउड से इनर्जी मिलेगी, और सारे पपेट्स जिन्दा हो जाएंगे, कुछ देर में ही उनका म्यूजियम अस्टॉम क्लाउड तक पहुँच चुका था, और उससे डिस्क को इनर्जी मिलती है, जो वहां बाकी के पपेट्स तक पहुँचती है, और वो सब जिन्दा होने लगते हैं, पर तभी हर्वी के डैड आकर उस डिस्क को निकाल देते हैं, और वो म्यूजियम वापस से नीचे अपने जगा पे आ जाता है, हर्वी अपने डैड पे बहुत गुश्सा करता है, कि वो कब उस पे बिलीव करना सुरू करेंगे, वो जाकर डिस्क को उठाता है, जहां वो डरावने से दिखने वाले पपेट्स रखे थे, हर्वी उन सारे पपेट्स को भी जिन्दा करने का सूचता है, सब उसे ऐसा करने से मना करते हैं, पर हर्वी कहता है कि वो अब एक मास्टर है, इसलिए वो इन सब को भी जिन्दा करेगा, वो उन सब को जिन्दा करने की कोसिस करने लगता है पर वो डिस्क काम नहीं कर रहा था वो उस डिस्क के पीछे के बटन को दबा देता है उसके ऐसा करते ही वहाँ नीचे से एक बॉक्स निकलता है जिसमें उन पपेट्स का पुराना मास्टर बैस्टर होता है बैस्टर अपने पावर से वहां के पपेट्स को जिन्दा करने लगता है जो सब उसके गुलाम थे ग्रमपी उसे ये सब बंद करने को कहता है पर वो उसे और ब्रेनी को भी अपना गुलाम बना लेता है हर्वी अपने डिस्क की मदद से उसे रोकने की कोसिस करता है पर बैस्टर उसे वो डिस्क उसे दे देने को कहता है पर हर्वी उससे कहता है कि वो उसे हरा कर इन सब को उसकी गुलामी से आजाद करवा देगा बैस्टर उस पे हमला कर देता है और उससे वो डिस्क छेनने की कोसिस करने लगता है, हर्वी को बचाने के लिए उसके डैड आगया आते हैं, पर बैस्टर अपने पावर से उन्हें भी एक पपिट बना देता है, और वहाँ के सारे पपिट हर्वी को पकड़ने के लिए उसकी तरब जाते हैं, बैस्टर पूरे से कहती है कि उन्हें बैस्टर से वो डिस्क हसिल करनी होगी तभी उसके डैड और वो पपेट्स वापस आ सकते हैं। पूरे से वो डिस्क छीन लेता है और वो भाग कर उस डिस्क को वापस से उसके जगा पे लगा देता है। पर ड्रैगन की आग से वो सारे बैस्टर खत्म हो जाते हैं। बैस्टर अब भी अपने पावर से उन पर हामला कर रहा होता है। हर्वी उसके हमलों से बचने की कोसिस कर रहा था। वो अपने डैड से उसका ध्यान भटकाने को कहता है और वो जाकर उससे वो डिस्क छीन लेगा। वो सब बैस्टर की तरफ बढ़ते हैं। उसके डैड वहां से जंप करके बैस्टर तक पहुँचते हैं। और वो जल्दी से कूद कर उसके हाथ से वो डिस्क छीन लेता है। पर बैस्टर मोनिका को पगड़ लेता है। और उसके बदले में उससे वो डिस्क वापस मांगता है हर्वी सोचने लगता है कि इस डिस्क में ऐसा क्या है कि इसे लेने के लिए ये कुछ भी कर सकता है तब उसे बैस्टर की तस्वीर याद आती है और वो जाकर उस डिस्क को उसके हार्ट के पास लगा दीता है जिसके तुरंत बाद उसके सरीर से ग्रीन कलर्ज के गैस निकलने लगते हैं और वो अपने असली रूप में आ जाता है बैस्टर हार्वी को उसके वापस से असली रूप में लाने के लिए थैंक्स बोलता है और वो गायब हो जाता है सारे लोग जो पपेट्स बन चुके थे वो वापस से ठीक हो जाते हैं उस डिस्क को म्यूजियम में रख दिया जाता है जिसे देखने के लिए बहुत से लोग आने लगे थे और उस पपेट थेटर को भी सहर के लोगों के लिए फिर से खोल दिया गया और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज दू लाइक और शेर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल और प्रेश देट बेल इकन